बुधवार 22 मई को Apollo Tyres के सवा दो करोड़ शेयरों या करीब साढ़े तीन फीसदी इक्विटी के बीएसई पर कुल चौदह बड़े सौदे हुए। एक्सचेंज पर मौजूद जानकारी के मुताबिक इन ब्लॉक डील्स के जरिए वारबर्ग पिंकस ने अपनी सहयोगी कंपनी व्हाइट आयरिस इन्वेस्टमेंट के जरिए अपनी पूरी तीन दशमलव पाँच चार फीसदी हिस्सेदारी बेच दी है। चार सौ सतहत्तर रुपये पैंतीस पैसे के औसत दाम पर कुल एक हज़ार बहत्तर दशमलव आठ चार करोड़ रुपए में यह हिस्सेदारी बेची गई है। बाईस मई को Apollo Tyres का शेयर करीब दो फीसदी की बढ़त के साथ चार सौ इक्यानवे रुपये अस्सी पैसे के स्तर पर जाकर बंद हुआ। सत्रह मई को पॉलिसी बाजार की पेरेंट कंपनी PB Fintech के कुल तिरासी दशमलव सात लाख शेयरों या एक दशमलव आठ छह फीसदी हिस्से की दो बड़ी ब्लॉक डील्स हुई थी। इन ब्लॉक डील्स में कंपनी के दो प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी कम की है। एक्सचेंज पर मौजूद जानकारी के मुताबिक कंपनी के चेयरमैन और सीईओ याशीष दहिया ने चौवन लाख शेयर और vice chairman and whole time director Alok Bansal ने उनतीस लाख सत्तर हजार शेयर बेचे हैं। इस डील के बाद यशीष दहिया के पास कंपनी की चार दशमलव आठ तीन फीसदी और आलोक बंसल के पास एक दशमलव छह तीन फीसदी हिस्सेदारी बची है। सत्रह मई की शाम को खबर थी कि इन ब्लॉक डील्स में कुल तेईस खरीदारों के नाम सामने हैं। इसमें सोसाइटी जनरल ने तेरह सौ पच्चीस रुपये पंद्रह पैसे के भाव पर पंद्रह लाख पचानवे हज़ार शेयर और मॉर्गन स्टैनली ने इसी भाव पर चौदह लाख पैंसठ हज़ार शेयर खरीदे हैं। अठारह मई को हुए स्पेशल लाइव ट्रेडिंग सेशन में PB Fintech का शेयर करीब ढाई फीसदी की बढ़त के साथ एक हज़ार तीन सौ साठ रुपए के स्तर पर जाकर बंद हुआ था। मंगलवार इक्कीस मई को Aptus Value के तीन दशमलव छह करोड़ शेयरों की बड़ी ब्लॉक डील हुई। इस सौदे के मुताबिक कंपनी की करीब सवा सात फीसदी इक्विटी ने हाथ बदले हैं। एनएसई पर मौजूद बल्क डील के आंकड़े बताते हैं कि कंपनी के दो प्रमोटर्स वेस्टब्रिज क्रॉसओवर फंड और जेआईएच टू ने कुल एक हज़ार सत्ताईस दशमलव नौ चार करोड़ रुपए में अपनी हिस्सेदारी बेची है। दोनों प्रमोटर्स ने दो सौ चौरानवे रुपये प्रति शेयर के भाव पर करीब साढ़े तीन करोड़ शेयर बेचे हैं। आपको बता दें कि मार्च दो हज़ार चौबीस तक वेस्टब्रिज क्रॉसओवर फंड के पास कंपनी की करीब साढ़े चौंतीस फीसदी और जे I H two के पास करीब दो फीसदी हिस्सेदारी थी। इस ब्लॉक डील में खरीदारी करने वालों की सूची में East Bridge Capital Master Fund और एसबीआई म्यूचुअल फंड के नाम सामने आए हैं। कारोबार के अंत में शेयर साढ़े पाँच फीसदी की कमजोरी के साथ दो सौ अट्ठानवे रुपये साठ पैसे के स्तर पर बंद हुआ। छठी खबर, मंगलवार इक्कीस मई को सीजी पावर के तिरसठ दशमलव सात लाख शेयरों या शून्य दशमलव चार फीसदी हिस्से की ब्लॉक डील हुई। इस ब्लॉक डील में एक बड़े एफआईआई शेयर होल्डर की ओर से चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए के शेयर बेचने की खबरें सामने आई हैं। इक्कीस मई को कारोबार के अंत में शेयर करीब तीन फीसदी गिरकर छह सौ चौवालीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर छह सौ अड़सठ रुपए तक भी उछल गया था, जो कि छह सौ उनहत्तर रुपए के बावन वीक हाई के बेहद करीब था। बाईस मई को Granules India के पचहत्तर लाख शेयरों या कुल तीन दशमलव शून्य नौ फीसदी हिस्सेदारी की ब्लॉक डील हुई। चार सौ पाँच रुपये आठ पैसे के औसत भाव पर हुई इस ब्लॉक डील में कंपनी के प्रमोटर कृष्ण प्रसाद चिगुरुपति ने अपनी हिस्सेदारी तीन सौ तीन दशमलव आठ एक करोड़ रुपए में बेची है। इस हिस्सा बिक्री के बाद प्रमोटर कृष्ण प्रसाद की कंपनी में हिस्सेदारी पौने पैंतीस फीसदी से घटकर इकतीस दशमलव छः नौ फीसदी हो गई है और प्रमोटर ग्रुप का हिस्सा करीब बयालीस फीसदी से घटकर अठतीस दशमलव आठ सात फीसदी हो गया है। प्रमोटर ने यह हिस्सेदारी अपना निजी कर्ज उतारने के लिए बेची है ताकि गिरवी रखे गए शेयरों को छुड़वाया जा सके और साथ ही पर्सनल लिक्विडिटी तैयार की जा सके। इस ब्लॉक डील में Axis mutual fund, Fidelity funds, India focus fund, Fidelity India fund समेत कई खरीदारों के नाम सामने आए हैं। 22 मई को Granules India का शेयर साढ़े चार फीसदी से ज्यादा की मजबूती के साथ चार सौ सत्ताईस रुपये पचानवे पैसे के स्तर पर बंद हुआ। गुरुवार 23 मई को Star Health and Allied Insurance के सात दशमलव शून्य छह फीसदी हिस्से की बड़ी ब्लॉक डील हुई। एनएसई के आंकड़ों के मुताबिक पाँच सौ पैंतीस रुपये प्रति शेयर पर हुई इस सौदे की वैल्यू दो हज़ार दो सौ दस दशमलव पाँच करोड़ रुपए आंकी गई है। इस ब्लॉक डील के जरिए Apis growth, Rockstar investment trust और मियो फोर स्टार ने अपनी पूरी हिस्सेदारी बेच दी है। एपिस ग्रोथ ने दो दशमलव छह एक फीसदी, रॉकस्टार इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट ने एक दशमलव शून्य एक फीसदी और मियो फोर स्टार ने दो दशमलव तीन नौ फीसदी हिस्सेदारी बेची है। इसके अलावा कंपनी के एक और निवेशक मियो स्टार ने अपनी हिस्सेदारी एक दशमलव शून्य पाँच फीसदी घटाकर एक दशमलव एक छः फीसदी कर ली है, जो पहले दो दशमलव दो एक फीसदी थी। इस ब्लॉक डील में आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ ने 626 करोड़ रुपए में दो फीसदी, एचडीएफसी म्यूचुअल फंड ने 300 करोड़ रुपए में शून्य दशमलव नौ छः फीसदी, East Bridge Capital Master Fund ने दो सौ चौरानवे करोड़ रुपए में शून्य दशमलव नौ चार फीसदी और प्लूटस वेल्थ मैनेजमेंट ने एक सौ साठ दशमलव पाँच करोड़ रुपए में शून्य दशमलव पाँच एक फीसदी हिस्सेदारी खरीदी है। तेईस मई को Star Health का शेयर करीब डेढ़ फीसदी की मजबूती के साथ पाँच सौ चौहत्तर रुपये पर बंद हुआ। हालांकि दिन के दौरान शेयर पाँच सौ तिहत्तर रुपये अस्सी पैसे तक भी उछल गया था।